दोस्तो एक यूजर ने लिखा है कि आज भारत में मुसल्मान की कीमत सिर्फ 20 रुपई की रह गई है और ऐसा क्यों लिखा है एक खबर में आपको बताने वाला हूँ दिल्ली का रहने वाला एक लड़का 26 साल का जो के मानसिक रूप से बिमार भी था 20 रुपई की चोरी का रोप लगा कर उसे खंबे से बांद कर इतना मारा गया उसे कि उसकी जान के लिगे आप इस तस्वीर को देख सकते हैं तस्वीर मैंने बलर कर दिया है क्योंकि यूटूब की कुछ गाइडलाइन से इसके वज़े से बलर करना पड़ा 26 साल के इस लड़के का नाम बताया जा रहा है इसरार एहमद जो के मांसिक रूप से बिमार भी था लेकिन बताईए जा रहा है कि कुछ भीर ने उस पे 20 रुपई की चोरी का इल्जाम लगा कर उसे इतना मारा कि उसकी जान चली गए उसकी हत्या हो गए आज आप देख सकते हैं कि जस्टिस पोर इसरार एहमद यह हैस्ट्रेंट करवाया जारा सोसल मीडिया पर लेकिन वही इसी के इलाके में रहने वाले कुछ लोकल लोगों ने क्या कहा है यह जरा सुनिये बता रहे हैं कि ना तो कोई नेता आया मिलने के लिए ना तो कोई व में पता नि क्या कर रहा है उसके एंपर इल्जाम लगा रहे हैं वही तो कोई पता नि पार रहे हैं इसको पर इल्जाम लगारे तो सुना आपने वहां के रहने वाले कुछ लोकल लोग है जो बता रहे है कि इसके मरने के बाद ना तो नेता आये मिलने ना ही विजाय क्योंकि मुसल्मान है और कोई होता तो अपता घंगामा मत चुका होता मेडिया वाले चिलाने लग चुके होते पुलीस ने बताया कि मांसिक रूप से विमार 26 वर्ष से इसरार एहमत पर 20 रुपए का चोरी का इल्जाम लगा कर उसे दिल्ली की नंद नगरी में बताया गया कि उसे जान से मार दिया गया खंबे से बानकर इतना मारा गया कि उसकी मौत हो गया और आज आप देख सकते हैं कि परिवार वालों का क्या हालत है तो जैसा कि इन्होंने लिखा है जैसा कि मैंने आपको बताया भी कि 20 रुपए की कीमत रह गई है मुसल्मान की और आप अपनी राए जरूर दीजे इस खबर के बारे में इस तरीके से आपको ये खबरे देखने को मिल रही है मौब लिंची जो बड़ता चला जा रहा है इसके बारे में आप अपनी राए कमेंट बॉक्स में जरूर दीजे मिलते हैं आप सब ले विडियो